जैसा कि विदित है कि मैंने अपनी प्रेस वार्ता दिनाख 4 अगस्ट 2024 में और फिर पुने अपने ट्यूट दिनाख 9 अगस्ट 2024 के द्वारा बीजेपी की केंद्र सरकार से इस देश के समूचे अनुसूची जाती वे अनुसूची जन जाती समाज की ओर से ये अनुरोध किया कि बर्तमान में चल रहे संसत्र में ही सविधान में संसोधन करके वे कानून बनाते हुए दवेंदर सिंग बना पंजाब राज्ये के केस में मान्य सुप्रीम कोड के दिनाख पहली अगस्ट 2024 के आए निड्ने में जिसमें की स्थी वे स्थी वर्गों को आरक्षन देते समय क्रिमी लेयर लागू करने तथा इन वर्गों के लोगों का उपवर्गी करन यानि कि सब क्लासिफिकेशन करके समूचे आरक्षन को ही इनके समूचे आरक्षन को ये परकाट से खतम कर दिया गया है अर्था निश्प्रभावी बना दिया गया है इसके समद में अपनी बात रखी थी इसी विशेपर कल दिनाक 9 अगस्त 2024 को टेलीविजन के चैनलों में ये दर्साया गया कि बीजेपी के SC वे ST के सबी सांसद मानने परधान मंत्री जी से मिले हैं और उन्होंने भी परधान मंत्री जी को मानने सुप्रीम कोट के इस निर्ने से आरक्षन खथम होने की स्तिती उत्पन हो गई है इससे अवगत कराया जिस पर मानने परधान मंत्री जी ने उन्हें ये आस्वाशन दिया कि SC वे ST वर्गों के आरक्षन में किर्मी लियर तथा उनका उप वर्गी करन नहीं होने दिया जाएगा इस पर गोर किया जाएगा परधान मंत्री जी दुवारा अपने सांस्दों को दिये गए इस आस्वाशन के बारे में कई न्यू चैनल पर परसारण होने पर फिर मैंने कल ही दिनाक 9 अगस 2024 को एक ट्यूट करते हुए कहा कि जो यह आस्वाशन दिया गया है अगर वो पूरा किया जाता है तो इसका हमारी पार्टी स्वागत करेगी तथा इसी ट्यूट में मैंने ये भी कहा कि प्रंतु इस आस्वाशन को तो तभी पूरा किया जा सकता है जब केंद्र सरकार वर्तमान में चल रहे संसत्र में ही एक सविधान संसोधन लाकर मान्य सुप्रीम कोर्ट के इस निड़ने को निश्प्रभावी बनाते हुए ये प्रवधान लाती है कि ऐसी एवामेस्टी वर्गों के आरक्षन के लिए इन जातियों को कभी भी उपवर्गी क्रित नहीं किया जा सकेगा तथा इन पर क्रिमी लेयर भी लागों नहीं होने दिया जाएगा और साथ ही मैंने ये भी कहा कि आज इस मामले में दिशम इस्तिती उत्पन ही ना होती अगर केंद्र सरकार ने अपने अटोर्नी जनरल के माध्यम से मान्य सुप्रीम कोट के समक्ष एसी वेस्टी समाज के उपवर्गी करन एवं क्रिमी लेयर के पक्ष में जोड़दारी से अपने कथन ना रखे होते यदि उन्होंने ठीक डंग से पैर भी की होती तो शादिय ऐसी नुबत नहीं आती और अब इसी सत्र में सविधान संसोधन ना लाकर अचानक वर्टमान सत्र को ही तै की गई निश्चित तारीक के पूर्व ही कल दिनाक 9 अगस 2024 के शाम को अनिश्चित काल के लिए सदन जो है संसर जो है वो उस्तागित कर दिया गया जिससे की मानने सुप्रीम कोर्ट दुवारा दिया गया ये आसविधानिक निड़ने बना रहे है और बीजेपी की केंदर की सरकार की मनसा जिसकी वकालत उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में की थी वह बनी रहे जिसके तहत इस देश के समूचे एस्सीव एस्टी वर्गों के लोगों को क्रिमी लेयर के बहने तथा उनके बीच में उब वर्गी करन करके उन्हें आरक्षन से ही हमेशा हमेशा के लिए वन्चित कर दिया जाए और इस प्रकार से फिर बिना सविधान बदले ही एस्सीव एस्टी वर्गों का आरक्षन हम के लिए खतम कर दिया जाए एक और वर्तमान सत्र को निश्चित निथी से पूर्व ही समाप करना और दूसरी तरफ मानने परधान मंत्री जी का ये हवा हवाई आसवाशन देना कि मानने सुप्रीम कोट के इस लिड़ने को नहीं लागू किया जाएगा और फिर इस मामले में कोई भी कदम ना उठाना तथा कोई भी कारवाई आदिनक करना ये स्पष्ट रूप से दर्साता है कि या तो मानने परधान मंत्री जी द्वारा इस तरह का कोई आसवाशन अपने ऐसी ऐस्टी वर्गों के सांस्दों को दिया हुआ ही नहीं गया है या फिर ऐसा आसवाशन केवल इन वर्गों के लोगों को भरमीत व्यगुम्रा करने के लिए ही दिया गया है और इसलिए अभी तक अधिकारिक तोर से मानने परधान मंत्री जी द्वारा प्रेस के माध्यम से प्रेस के माध्यम से या अपने कुछ सरकारी ट्यूट के माध्यम से इस आसवाशन की कोई पुस्टी नहीं की गई है कि बल आसवाशन दिया जब वो MPs लोग मिले हैं लेकिन अलग से कोई सरकारी तोर पर उन्होंने ना कोई प्रेस के दुवारा इस समद में बता है ना कोई उन्होंने अपना कोई ट्यूट जारी किया सरकारी तोर पर जैसे वो करते रहते हैं इन सब कारणों से आज इस देश में S.C.V.S.T. वर्गों के रहरे लगभग 40 करोड से जादा लोग पूर्म में कांग्रेस की रही सरकार की तरही वर्तमान बीजेपी की केंदर की सरकार के दुवारा भी अपने आपको काफी ठगा सा महसूस कर रहे हैं जिनकों की यहां बरसों से छुवा छूत एवम अने को अन्य शोशन में उत्पीडन आदी सैने पड़े हैं और जो आज भी सैने पड़े हैं जिसकी वज़े से यह लोग आज भी समाजिक एवम आर्थिक तोर से पिष्डे हुए हैं जिने यह आरक्षन दिलाने का कारिये परम पूजे बाबा साथ डॉक्टर भीमरा वंबेट गर्द्वारा कांग्रेस पार्टी के भी विरोध के बावजूद अपने अथक परियासों से दिलाया गया है जबकि केंदर की सरकारों ने इस आरक्षन को खतम करने के लिए समय समय पर लगातार अने को प्रियातन किये हैं जैसे कि सरकारी नोक्रियों को खतम करके कॉंट्रेक्ट के माध्यम से कार्ये कराना जिन में उनके द्वारा नियुक्त करमचारियों पर कोई आरक्षन लागू नहीं होता है। सरकारी उपकर्मों अर्थाज संस्तानों को निजी हातों में बेज कर उनमें मिल रही लाखों की संख्या में नोक्रियों जिसमें ऐसी वे ऐस्ती वर्गों को भी आरक्षन उपलब्द था वो भी खतम कर देना। लाखों के संख्या में पदों को खाली करना। देश में लाखों पद जो की ऐसी वे ऐस्ती वर्गों के लिए आरक्षित थे उन्हें सालों से खाली रखना। और बाद में उन्हें समात करके समान्य वर्ग को दे देना। पदो उन्ती में आरक्षन के लाप से SCVST वर्गों के करमचारियों को पहले ही मान्य सुप्रीम कोट के एक पूर्व निर्णे जो की नागराज के केस में दिया गया था उसके तैत खतम कर दिया गया था तथा जिस निर्णे को निश्प्रभादी बनाने के लिए संसद में सविधानिक संसोधन विद्यक BSP के अथक प्रयासों से राज्य सभा में तो पारित हो गया था प्रन्तो उसके बाद वह लोग सभा में आज तक भी पास करने के लिए नहीं लाया गया है और ये वो ही बिल है जिसको की समाजवादी पार्टी ने अपने सांसदों के द्वारा कांग्रे सहबं BGP के साथ मिलकर संसत के अंदर ही हार दिया था और अब इसी परकार ही भाजापा की केंद्र सरकार ने अपने वकील अटार्णी जन्रल के माध्यम से सुप्रीम कोट में उप्पू वर्गी करल और क्रिमी लियर के पक्ष में गलत दलीले दिलवाई थी जिसकी वज़े से ही नागराज के निर्णे की तरह दविंदर सिंग बना पंजाब राज्य के केस में भी माध्य सुप्रीम कोट दुबारा दिनाग पहली अगस्त दो हजार चोबिस को आरक्षन के विरुद निर्णे दिया गया है जिसका सीधा असर ये होने वाला है कि अब संपूर्ण ऐसी वेस्टी वर्गों को आरक्षन प्राप्त नहीं हो सकेगा क्योंकि इस निर्णे के अंदर ऐसी वेवस्ता कर दी गई है कि अब पूरे देश में राज्य सरकारें अपने अपने राजनितिक फायदे के हिसाब से ऐसी वे ऐस्ती वर्गों के लोगों को आपस में ही लड़वाने का काम करेंगी और इन वर्गों के लोगों को जीवन भर कोट कचैरी के ही चक्कर लगाने के लिए मजबूर कर देगी और फिर अंत में इनके सभी आरक्षित पद खाली पड़े रहने के कारण या तो ये पद खतम कर दिये जाएंगे अन्य था इन्हें सामाने वर्गों को ही दे दिया जाएगा ऐसे में मेरी इस देश के सभी ऐसी वे ऐस्ती वर्गों के सांसदों अबम MLA वे MLC तथा अन्य राजनितिक पदों पर बैठे लोगों से भी चाए वो किसी भी पार्टी से चुनकर आए हो उन सभी से ये कहना है कि ये लोग BJP, कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, आम आदमी पार्टी वे अन्य पार्टियों के भी SC वे ST वर्गों के आरक्षन के व्रुद उनकी नियत वे सोच से जरूर सजग हो जाए सचेत रहे और अपने मूल भूद सविधानिक आरक्षन के अधिकारों को खतम होने से बचाने के लिए एक जुठ होकर इसके विरुद अपनी अवाज एक सविधानिक और शांती पूर्वक तरीकों से पूरी जोड़दारी से उठाएं वरना अब इस देश के SCVST वर्गों के लोगों को हमेशा हमेशा के लिए आरक्षन से वन्चित कर दिया जाएगा फिर वो चाहे नोक्रियों में आरक्षन हो या किसी राजनितिक पद के लिए हो जैसे कि MPVMLS आधि के लिए हो इसके साथ मेरा ये भी कहना है कि अब समय आ गया है जबकि मानने उच नियाले एब उस्तम नियाले आधि की नियुक्तियों में भी SCVST वर्गों के लिए पद आरक्षित किया जाए जिससे कि इन उच अदालतों में इन वर्गों के लोगों की भी बात सुनी जाए और समझी जाए और भविश्य में मानने सुप्रीम कूर्ट दुबारा नागराज केस में दिये गए निर्णे अब हम दिनांक पहली अगस्ट दो हजार चोविस को दविंदर सिंग बना पंजाब राज्य में दिये गए निर्णे की निर्णे की तरह के अन्य कोई और निर्णे SCVST वर्गों के विरुप दे कर उनके सविधानिक अधिकारों का हनन ना किया जाए इसके इलावा मेरा साबधानी के तोर पर SCVST वर्गों के लोगों को ये भी कहना है कि दिनांक पहली अगस्ट दो हजार चोविस को मानने सुप्रीम कोड के द्वारा SCVST वर्गों के आरक्षन के मामले में दिये गए निर्णे को लेकर अभी तक भी कांग्रेस पार्टी चुप क्यों बैठिये है इन वर्गों को ये भी सोचने की बात है इस पार्टी के बारे में इन वर्गों को ये भी सोचने की बात है इसके साथ ही जहां जहां इस पार्टी की यानि की कांग्रेस पार्टी की अपनी राज्य सरकारे हैं तो वहां ये पार्टी अभी तक भी अपनी स्थिति क्यों नहीं स्पस्ट कर पा रही है अर्थात वहां भी ये पार्टी चुप क्यों बैठी है या फिर ये कहे कि हम इस निड़ने को यानि कि कांग्रेस पार्टी इस निड़ने को ही मानते हैं और इस पर ही अमल करते हैं जो अभी पहली अगस्ट दो हजात चोविस को मानने सुप्रीम को ने दिया है इसके साथ इंकी पंजाब वे दिल्ली में इनके अपनी सरकार है ये पार्टी भी इस मामले में अपनी इस्तिति स्पस्ट करें कि ये पार्टी इस निर्ण में को वहाँ लागू करेगी या नहीं इस परकार इन पार्टियों की भी इस दोगली निती से ऐसी वैस्टी वर्गों के लोग जरूर साबधान रहें जिनोंने इस बार देश में अठारवी लोगसभा के हुए आमचुनाव मेखास कर आरक्षन वैस सविधान को बचाने के नाम पर इन वर्गों का बोट हासिल करके अपनी अधिकान सीटे जीत ली है अपनी अधिकान सीटे जरूर जीत ली है और अपनी एक मात रितेशी पार्टी बीएस्पी को नुकसान पहुचा दिया है और आब अंत में मेरा इन जैसी अन्य सभी पार्टियों से पार्टियों से भी यह अनुरोध है कि बेबी इस देश के करोडों ऐसी वैस्टी वर्गों के लोगों के समक्ष इस निर्णे के मामले में अपनी अपनी पार्टी का स्टेंड जल्दी हिस्पस्ट करें ताकि सही इस्तिती इन वर्गों के सामने आ सकी बाकि जो पार्टियों चुप बैटी हुए हैं अपनी स्टिती स्पस्ट करें चुनाव में तो यह बड़ी-बड़ी बाते कर रहे थे सवीधान बचाने की आरक्षन बचाने की अभी जो पहली अगस्त को जो अब यह जो भी रिसेंट अभी जो निर्णे आया है उस निर्णे पर तो अभी यह सभीधान नहीं दिखा रहे किसी को अभी आरक्षन की बात नहीं कर रहें कांग्रेस पार्टी एंड कंपनी के लोग और भी पार्टियों के लोग तो अभी नहीं यह सभीधान की बात करें ना इनके आरक्षन की बात क कि लिए मेरा यही कहना है इस सभी पाटियों से चाहे बीजे पीए एक कांग्रेस हैं कि वल आस्वाशन देने से बीजे पीके रहने की और से आस्वाशन आया है आसवाशन से काम नहीं चलेगा इनको जो इनको इन लोगों को S.C.S.T. वर्गों को जो इस फैसले से इस निर्ने से नुकसान हो रहा है तो उस पर वो अपना सही स्टेंड ले और ये कोई केबल आस्वाशन से या गोर करने से माने परधान मंत्री जी ने जो का है कि हम गोर करेंगे आस्वाशन दिया उससे काम नहीं चलेगा इसका बड़ भरी नुकसान इन वर्गोव के लोगों को हो रहा है बहतर तो यही होता कि कल जो लो ने दो तीन दिन पहले ही संसद के दोनों सत्र जो इनोने अनिश्शित काल के लिए स्टगित कर दिया हैं बहतर यही होता कि इसको ये अनिश्चित काल की बजाए तो ये थोड़े समय इसको ये नहीं करते इसको इसको continue रगते और पांच-छे दिन के बाद पूरी तियार करके तो इस ये संसोधन वीध्यक को ये पारलेमेंट में इस मामले को लेकर पारलेमेंट में संसोधन वीध्यक ये लादे लेकिन नहीं लाए तो इसलिए मेरा माने परधान मंत्री जी से भी यही कहना है कि यदि आपकी इन वर्गों के मामले में निये साफ है तो आप अपने और म वालों में तो समय से पहले हाउस बुला लेते हैं, तो आप कभी भी हाउस बुला सकते हैं, अपनी तियारी करें, और ये जो पहली अगस्त को दो हजार चोबीस को जो माने सुप्रीम कोट का निर्ने आया है, तो इस निर्ने को निस्परभावी बनाए, हाउस बुलाएं और मालूम भी पढ़ जागा कि हाउस में सभी दलोके का क्या स्ट्रेंड है और मुझे क्या लगता है कि ये इनको जल्दी करना चाहिए ये ठीक नहीं है वरना जिन राज्यों में अब जल्दी ही जिन राज्यों में जल्दी ही विधान सभा के आम चुनाब होने वाले हैं तो इन वर्गों के लोग ना बीजेपी को माफ करेंगे ना कांग देश को ना पार्टियों को माफ करेंगे क्योंकि इनों ने इस बात जो अठार्वी लोग सभा क्याम चुनाब हो है उसमें वर्गों के लोगों के साथ बड़ा विश्वास घात क्या दोका दिया है इनको का कि कि हम सविधान बचाएंगे अरक्षण आपका खतम हो जागा अब यह चूप क्यों हैं अब ये लोग चूप क्यों हैं तो लेकिन इसले साफ जाहि Voldem比 औरे ना ये सभी और यहाँ पयुकित वहार्ट यह ञाया और अरक्षण को लेकर ये जो सवीधान को दिखाते गूम रहे थे सभी पार्टियों के लोग अग क्यों नी सविधान को दिखा रहे हैं और क्यों नी आरक्षन की बात कर रहे हैं कि इनका आरक्षन जो निस्प परभावी हो गया है तो इसको परभावी बनाने के लिए इनको पार्लेमेंट का सत्र जल्दी ही शोट नोटिस में इनको बुलाना चाहिए और अपने स्तिति बीजेपी की सरकार को किलियर करनी चाहिए और बाखे पार्टियों को भी अपना स्टैंड क्लियर करना चाहिए कोकि यह कुछ जरूरी बातें बुलाने के कहने के लिए मैंने आज आप लोगों को तकलीब दी है हलाक कि इससे भी मैंने पहले प्रेस बुलाई थी लेकिन अब जो हला जो स्तिती सामने आ रही है कल मैंने ट्यूट भी किया लेकिन ट्यूट में सारी बाते नहीं आ सकती हैं ट्यूट में सारी बाते नहीं आ सकती है इसलिए फिर मैंने सोचा कि मैं मेडिया बंदों के समक्ष जाकर अपनी पार्टी की सही स्तिती आप लोगों के सामने इस समंद में रखूँ इसलिए आज मैंने आप लोगों को तकलीप दी है इनी जरूरी बातों के साथ हम अपनी बात यहीं समाप्त करती हूं धन्यवाद जै भीम वे जै भारत